Makers of modern India इस सीरीज में एक नई कड़ी doctor Homi Jehangir Bhabha father of India's nuclear programme. आपने यह मूवी तो जरूर देखी होगी परमाणु, और देखते वक्त गर्व से आपकी छाती 72 इंच भी हो गई होगी और आपने खूब तालियां बजाई होंगी। पर उस वक्त क्या आपने एक बार भी सोचा कि इंडिया का न्यूक्लियर प्रोग्राम आखिर किसने शुरू किया था? ये थे डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। डॉक्टर भाभा का जन्म 1909 में बॉम्बे में हुआ था। इनके फादर जी होरमुसजी भाभा एक जाने माने वकील थे और इनकी मदर मेहरीन भाभा पारसी कम्युनिटी में बहुत वेल कनेक्टेड थी। डॉक्टर भाभा के एक छोटे भाई भी थे, जमशेद भाभा। दोनों भाई एक अच्छे समृद्ध परिवार में कंफर्टेबल सिचुएशन में अच्छी तरीके से बड़े हुए। डॉक्टर भाभा ने अपनी स्कूलिंग की the Cathedral and John Connon School से। पंद्रह साल की उम्र में पूरी स्कूलिंग ख़त्म करके एल्फिंस्टन कॉलेज में एडमिशन ले लिया और फिर the Royal Institute of Science, जो आज द इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कहते हैं, वहाँ भी कुछ दिन इन्होंने पढ़ाई की। उस वक्त टाटा ग्रुप के चेयरमैन थे सर दोराबजी टाटा और ये इनके रिश्तेदार थे। दोराबजी टाटा ने देखा कि ये तो बड़ा होनहार लड़का है, क्यों ना हम इसे पढ़ाकर टाटा ग्रुप में ले आए। तो उन्होंने उनके डॉक्टर भाभा के पापा मम्मी के पास एक प्रस्ताव रखा कि हमारे खर्चे से हम इसे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ाएंगे, फिर हम इसे टाटा ग्रुप में नौकरी देंगे। पापा मम्मी भी काफ़ी खुश हो गए। तो डॉक्टर भाभा कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ने के लिए। आ तो गए, पर इनका मन बिल्कुल नहीं था मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, ये चाह रहे थे मैथमेटिक्स पढ़ने के लिए। तो पापा मम्मी से जब भी बात करते थे वो यही कहते थे। तो उनके पापा मम्मी ने उनके साथ एक पैक्ट बनाया कि अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग में फर्स्ट क्लास लाओ तो हम आपको मैथमेटिक्स पढ़ने में हेल्प करेंगे। तो डॉक्टर भाभा ने 1930 में मैकेनिकल इंजीनियरिंग ट्राइपॉस जो फाइनल एग्जाम होता है उसमें फर्स्ट क्लास लाए और 1932 में मैथमेटिक्स के ट्राइपॉस में भी वो फर्स्ट क्लास लाए और उसके बाद वो कैवेंडिश लेबोरेटरी में पीएचडी के लिए भर्ती हो गए। कैवेंडिश लेबोरेटरी में उस वक्त उस वक्त के जो न्यूक्लियर फिजिक्स के बड़े बड़े नाम थे सब वहाँ ही काम करते थे। फॉर एग्जाम्पल जेम्स चैडविक, जिन्होंने न्यूट्रॉन की डिस्कवरी की थी। फॉर एग्जाम्पल अर्नेस्ट वॉल्टन, जिन्होंने एटम को कैसे आर्टिफिशियली स्प्लिट किया जाता है, तोड़ा जाता है, वो दिखाया, और यही है एटम बॉम्ब का बेसिक प्रिंसिपल। यहाँ से पीएचडी करने के बाद डॉक्टर भाभा कुछ वक्त कैम्ब्रिज में बिताते थे और कुछ वक्त डेनमार्क में कोपनहेगन में न्यूक्लियर साइंटिस्ट नील्स बोर के लेबोरेटरी में वो काम करते थे और इस वक्त वो न्यूक्लियर परमाणु विज्ञान के बारे में बहुत कुछ जान चुके थे।
1939 में वो बॉम्बे वापस आए अपने परिवार से मिलने और उसी वक्त वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट हो गया। डॉक्टर भाभा ने डिसाइड किया कि वो वापस नहीं जाएँगे और अपनी सारी जो जानकारी है, विद्या है, जितना ज्ञान है, इसको वो देश की सेवा में लगाएँगे। इन्होंने Indian Institute of Science join किया और इन्होंने देखा कि परमाणु विज्ञान पर यहाँ ज़्यादा काम नहीं हो रहा था। तो इन्होंने अपने रिश्तेदार मिस्टर जे आर डी टाटा को काफ़ी प्रभावित किया, उनको बहुत समझाया और उनसे अनुदान लेकर, एक ग्रांट लेकर उन्होंने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में cosmic ray research institute start किया। उस वक्त भारत की जो बड़ी-बड़ी हस्तियाँ थीं, आप याद रखना कि उस वक्त भारत स्वाधीन नहीं था, पर जो कांग्रेस के जो बड़े-बड़े हस्तियाँ थी, फॉर एग्जाम्पल नेहरू जी वगैरह, इन सबको वो वहाँ लाते थे और दिखाते थे कि वो क्या काम हो रहा है। इस, ये एक तस्वीर है जो बहुत रेयर तस्वीर है, इसको देखो तो किस किस को आप पहचान पा रहे हो? हाँ, नेहरू जी और फिर इंदिरा जी और इनके दोनों बेटे राजीव जी और संजय जी डॉक्टर भाभा के साथ यहाँ देखने आए हैं क्या काम हो रहा है। इंडिपेंडेंस के बाद डॉक्टर भाभा को लगा कि सिर्फ एटॉमिक एनर्जी पे काम करने के लिए एक स्पेशल इंस्टीट्यूट होना चाहिए। सर दोराबजी टाटा ट्रस्ट के हेल्प्स के साथ उन्होंने Tata Institute of Fundamental Research start किया। आज की दुनिया में ये एक पृथ्वी का एक बहुत ही नंबर वन अव्वल इंस्टीट्यूट माना जाता है, जहाँ फंडामेंटल रिसर्च किया जाता है। स्वाधीन भारत में 1948 में नेहरू जी ने द Atomic Energy कमीशन बनाया और डॉक्टर भाभा को इसका चेयरमैन बनाया गया। डॉक्टर भाभा ने नेहरू जी से Trombay के पास ज़मीन ली और वहाँ उन्होंने Atomic Energy Establishment स्टार्ट किया और यहाँ एशिया का सबसे पहला nuclear reactor कमीशन किया गया 1957 में। ये तस्वीर देखो, यहाँ वो कमीशनिंग की तस्वीरें हैं जहाँ आप डॉक्टर भाभा और नेहरू जी दोनों को देख पा देख पा रहे हो। तो आप, और इसके बाद नेहरू जी ने डॉक्टर भाभा से कहा न्यूक्लियर बॉम्ब पर काम करने के लिए, उसकी रिसर्च स्टार्ट करने के लिए। तो क्या डॉक्टर भाभा और नेहरू जी दोनों युद्ध के लिए थे? नेहरू जी को तो हम शांति का दूत मानते हैं। हाँ, और डॉक्टर भाभा भी शांति के लिए बहुत काम करते थे। इनफैक्ट वो एटॉमिक एनर्जी के जो पीसफुल यूजेस हैं उसके कॉन्फ्रेंस के मेंबर थे और वहाँ रेगुलरली उनकी मीटिंग्स अटेंड करते थे। पीसफुल यूज़, शांतिपूर्व यूज़, ये क्या हो सकता है? सबसे कॉमन जो आपके मन में आएगा वो है न्यूक्लियर एनर्जी से बिजली, बिजली ताप, बिजली उत्पन्न करना। और उस वक्त पृथ्वी भर में यूरेनियम से न्यूक्लियर बिजली बनती थी। भारत में यूरेनियम कम है तो पर Thorium बहुत ज़्यादा है, तो डॉक्टर भाभा ने अपने रिएक्टर्स में Thorium का इस्तेमाल किया और ये विश्व में पहली बार किया गया था।
ऐसे ही बहुत सारे नए नए चीज़ें Dr. Bhabha कर रहे थे, पर भारत का दुर्भाग्य है कि 1966 में जब वो एक मीटिंग अटेंड करने के लिए जिनीवा जा रहे थे, उस वक्त एयर इंडिया का प्लेन क्रैश हो गया और Dr. Bhabha का उस प्लेन क्रैश में देहांत हो गया। उनके मरणोपरांत एटॉमिक एनर्जी कमीशन का नाम हुआ भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। पर उन्होंने जो काम शुरू किया वो चलता गया और 1974 में भारत ने अपना पहला nuclear test किया, 1998 में सेकंड टेस्ट किया और इस तरीके से हम एक परमाणु पावर, एक nuclear power बन गए। भारत में ही नहीं, सारे विश्व भर में, विश्व भर के साइंटिस्ट के, साइंटिस्ट साइंस के दुनिया में Dr. Bhabha का इतना परिचय था और इतनी इज्जत थी। ये एक बहुत रेयर पिक्चर, ये इसको आप देखिए, इसमें चार बड़े-बड़े वैज्ञानिक हैं, Albert Einstein, Hideo Yukawa, John Wheeler और Dr. होमी भाभा। ये चारों एक साथ प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में घूमने निकले हैं। क्या बात कर रहे होंगे, कितना इंटरेस्टिंग होगा ना अगर हम जानना, जान सकते थे। तो, तो याद रखना, जब भी आप परमाणु मूवी देखो या कभी भी आप भारत के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में जानो या आप भारत nuclear power है इसको लेकर आप गर्व महसूस करो, तो एक सलाम Dr. होमी जहांगीर भाभा को ज़रूर करना। Thanks for watching. KseKoshish.